नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। लगातार जिस प्रकार तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा में जबरदस्त प्रचंड जीत हासिल हुई है, उससे पार्टी का शीर्ष नेतृत्व चुनावी जीत से गदगद है। आपको बता दें कि राजस्थान के अलावा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी ने बड़ी जीत हासिल करते हुए सत्ता में वापसी की है। तो वहीं दूसरी तरफ संसद का शीतकालीन सत्र भी आज से शुरू हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शीतकालीन सत्र की शुरुआत से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें कहा कि विपक्ष को अब सकारात्मक राजनीति पर उतर आना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आने वाले 2024 के चुनाव में उनके लिए अच्छी संभावनाएं बन सकती हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि विपक्ष को संसद में देश की जनता से जुड़े हुए सवाल उठाने चाहिए, ना कि व्यक्तिगत किसी व्यक्ति पर टिप्पणी करके और संसद को हंगामे की भेंट चढ़ाना चाहिए। आपको बता दें कि संसद के इस सत्र में फिर से विपक्ष हंगामा कर सकता है, क्योंकि जिस प्रकार से महुआ मोइत्रा पर कैश फॉर क्वेरी मामले में एक एथिक्स कमेटी बनाई गई, एथिक्स कमेटी इस शीतकालीन सत्र में महुआ मोइत्रा पर जो है अपनी रिपोर्ट संसद में सौंपेगी। उसके बाद कहीं ना कहीं उनकी संसद सदस्यता निलंबित हो सकती है। तो ऐसे में टीएमसी सांसद निश्चित तौर पर महुआ मोइत्रा के खिलाफ रिपोर्ट पेश होने पर संसद को हंगामे की भेंट चढ़ा सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी की तरफ से घोषणा की गई है, दावा किया गया है कि वे संजय सिंह और मनीष सिसोदिया की जो जमानत है उसके ऊपर लगातार संसद में आवाज़ उठाएंगे, संसद में मांग करेंगे और मनीष सिसोदिया और संजय सिंह को रिहा करने के लिए वे संसद में जोर शोर से अपना अपनी पार्टी का प्रचार और कहीं ना कहीं पार्टी के नेताओं को वापस जो है उनको जमानत दिलवाने या राहत दिलवाने के लिए बड़ा बड़ी संख्या में जो है वो दोनों सदनों में आवाज़ उठाई जाएगी। आपको बता दें कि मनीष सिसोदिया और संजय सिंह लगातार जेल में बंद हैं और ईडी ने उन्हें शराब नीति घोटाले में शामिल किया है। बहरहाल आपको बता दें कि तीन राज्यों में चुनावी जीत के बाद तमाम ऐसे सांसद थे जो विधायक बन चुके हैं और अब चौदह सांसद जो विधायक बन चुके हैं वे विधायक रहते हुए सांसद के तौर पर अब संसद में इस शीतकालीन सत्र में भाग लेंगे और निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं यही दिखाया जा रहा है कि अब आगामी जो संसद का शीतकालीन सत्र है उसमें विभिन्न मुद्दों को लेकर विपक्ष एक बार फिर से सरकार को घेरता हुआ नजर आ सकता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही और आगे देखते हैं कि क्या ये शीतकालीन सत्र जो है ये इसके हंगामे की भेंट चढ़ता है, क्या कोई कार्रवाई हो पाती है या फिर जैसे पिछले सत्र हंगामे की भेंट चढ़ते हुए एक तरीके से व्हाइट वॉश हो गए थे, उसी तरीके से ये संसद सत्र भी एक तरीके से हंगामे की भेंट चढ़ जाएगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।